दोस्तों, आज की वीडियो में हम मिर्च के पौधे से ज़्यादा मिर्च कैसे पा सकते हैं इस टॉपिक पर बात करेंगे। और मिर्च के पौधे पर अगर आपके फूल आते हैं, अच्छे से पौधा भी ग्रो करता है, लेकिन मिर्चें नहीं आती हैं, फूल गिर जाते हैं, इस समस्या का समाधान भी मैं आपको इस वीडियो में दूँगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Awesome Garden चैनल को और पाइए गार्डनिंग से रिलेटेड जानकारी सबसे पहले और साथ ही प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि हमारी हर न्यू वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके।
दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको पूरी अपडेट देने वाला हूँ मिर्च आने तक की। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मिर्च के पौधे को खुश्क वातावरण और गर्म वातावरण चाहिए होता है, पसंद होता है इसको। तो दोस्तों, आपको जो मिट्टी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरी जो सोइल है वो बिल्कुल ड्राई है। अभी इसकी हम जस्ट गुड़ाई करेंगे और गुड़ाई करने के बाद इसके अंदर एक fertilizer ऐड करेंगे। वो क्या ऐड करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। पहले इसकी हम गुड़ाई कर लेते हैं। गुड़ाई करने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो है खुरपी के साथ जब मिट्टी सूखी हुई हो, ये देखिए बिल्कुल सूखी हुई है, और आपको वहाँ तक इसकी गुड़ाई करनी है जहाँ तक कि, और पौधे के ट्रंक से लगभग जो हमारी चार उंगलियां हैं, तीन उंगलियां हैं, इतनी दूरी पर करनी है, क्योंकि यहाँ तक जो पौधे की जड़ें होती हैं और यहाँ से आगे जो है वो जड़ें कम होती हैं, तो कम पौधे को नुकसान होता है। तो हम इस तरीके से इसकी गुड़ाई करेंगे। दोस्तों, गुड़ाई करने के बाद अब हमें इसके अंदर गोबर का खाद ऐड करना है। मैं इसके अंदर गोबर का खाद ऐड करूंगा। खाद दोस्तों कम से कम दो साल पुराना होना चाहिए। उसका कलर जो है वो कुछ इस तरीके का आ जाएगा, बिल्कुल डार्क ब्राउन कलर का। तो आपका खाद बहुत अच्छी क्वालिटी का है। इसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट ज़्यादा है, पोटास और फास्फोरस ज़्यादा है, और जो माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं उनकी मात्रा भी ज़्यादा होती है, और नाइट्रोजन कम होती है, क्योंकि मिर्च के पौधे को नाइट्रोजन बहुत कम चाहिए। अगर आप इसको ज़्यादा नाइट्रोजन देंगे तो आपके पौधे पर जो अटैक है बीमारियों का वो ज़्यादा हो जाएगा। तो चलिए हम इसको fertilizer जो है वो दे देते हैं। तो इस तरीके से हमें fertilizer जो है पौधे के चारों तरफ डाल देना है। तो देखिए सिर्फ इतना ही खाद डालना है, इससे ज़्यादा आपको भर के नहीं देना। इसके अंदर आप वर्मी compost यूज़ ना करें, वर्मी compost की जगह आप गोबर का खाद यूज़ करें, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो इसको गोबर का खाद डालने के बाद तुरंत ही इसके अंदर हमें पानी डालना होगा।
अब हम इसके अंदर तुरंत ही वाटरिंग कर देंगे, जिससे कि हमारे जो गोबर के खाद का जो न्यूट्रिएंट है वो पौधे को तुरंत ही मिलना चालू हो जाए। दोस्तों, मिर्च के पौधे को धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर आप इसको गमले में लगाए हुए हैं तो दोपहर की जो दो बजे के बाद की जो धूप होती है उससे अपने पौधों को बचाएँ, क्योंकि वो ज़्यादा हार्मफुल होती है, ज़्यादा खतरनाक होती है। तो दोस्तों, इसमें पानी आपको कितना देना है, अगर आप इसके अंदर सोइल के अंदर नमी बनाकर रखेंगे तो आपके पौधे की सिर्फ पत्तियों की ग्रोथ होगी, फूल भी आएंगे, लेकिन उस पर मिर्चें नहीं लगेंगी। और जो पौधे पर बीमारियां हैं वो भी ज़्यादा आएंगी, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाएगा, जो पत्ते मुड़ने की समस्या हो जाती है वो भी हो सकती है। दोस्तों, मिर्च के पौधे को कम पानी की ज़रूरत होती है। जब टॉप सॉइल ड्राई हो जाए देन आप उसकी गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करने के बाद नेक्स्ट डे उसमें फिर आप वाटरिंग कीजिए। अगर आपका ग्राउंड में है, अगर आपका गमले में है तो आप उसके अंदर जब टॉप सॉइल ड्राई हो जाए तब उसके अंदर आप वाटरिंग कीजिए। तो जो मैंने अभी बातें बताई उनका आप ध्यान रखेंगे। और अभी हम इसका थोड़ा सा प्लांट की जो अपडेट है उसका वेट करते हैं, क्योंकि इस पर देखिए मिर्चें बिल्कुल नहीं है, लेकिन फूल आ रहे हैं और फूल पहले भी इस पर आ रहे थे, लेकिन वो सभी गिर जाते हैं, इस पर जो मिर्चें हैं वो नहीं लगती, तो उसका हम इलाज कर रहे हैं। दोस्तों, 10 दिन के बाद हमारे मिर्च के पौधे पर जो फ्लावरिंग है वो भी स्टार्ट हो रही है और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। पहले देखा था आपने कम फ्लावरिंग थी और मिर्चें जो है वो भी बनना चालू हो गई हैं। तो अभी हमें इसके अंदर और न्यूट्रिएंट देने की ज़रूरत है और खाद देने की ज़रूरत है। तो और को किस तरीके की और कौन सी खाद हमें यूज़ करनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, ये है rich grow best agro chemical private limited company का है। और ये दोस्तों देखिए प्राकृतिक मूल का जैविक पैदावार वर्धक है। और दोस्तों ये मैं आपको बता दूं seaweed एक्सट्रैक्ट है लिक्विड में, तो ये आप खरीद सकते हैं। और आपके जो लोकल दुकान है खाद बीज की, वहाँ से आपको seaweed लेके आना है। ज़रूरी नहीं है आपको इसी कंपनी का चाहिए, आप दूसरी कंपनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और हमें एक लीटर लगभग पानी लेना है और उसके अंदर हमें थोड़ा सा ये जो हमारा seaweed fertilizer है ये डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे किसी डंडी की मदद से। ये देखिए अभी हमने इसके अंदर जो है वो seaweed कम डाला है, इस वजह से हमारे जो पानी का कलर है वो चेंज नहीं हुआ है, तो हमें थोड़ा सा और ऐड करना पड़ेगा। तो ये देखिए अभी हमारे जो पानी का कलर है वो चेंज हो गया है, तो मतलब अभी हमने जो seaweed डाला है वो बिल्कुल सही मात्रा में है। और इसको आप दो एम एल से पाँच एम एल पर लीटर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसके अंदर लगभग मैंने दो एम एल के आसपास डाला है और इस पानी से हम अपने जो प्लांट है उसकी वाटरिंग कर देंगे। और ये वाटरिंग आपको तब करनी है जब आपके पौधे की में पानी की कमी हो। ये देखिए जो इसके पत्ते हैं वो नीचे की तरफ लटक रहे हैं और पौधा ऐसा लग रहा है जैसे कि मुरझा रहा है। और ये आपको सूरज ढलने के बाद ही करना है या फिर सूरज उगते टाइम या सुबह के टाइम या शाम के टाइम करना है। दिन में आपको दोपहर को धूप में नहीं करना।
तो इस तरीके से हम ये सारा जो पानी है वो इसके अंदर डाल देंगे। हमने पानी डाल दिया है। दोस्तों, एक मैं आपको बता देता हूँ, केमिकल fertilizer जो किसान लोग खेती करते हैं मिर्च की, उनके लिए एनपीके आता है ज़ीरो ज़ीरो बावन चौंतीस, वो आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर पोटास की और फास्फोरस की ही मात्रा होती है, नाइट्रोजन इसमें बिल्कुल नहीं होता। तो इससे आपके पौधे पर मिर्चें के जो फूल हैं वो ज़्यादा आएँगे और मिर्चें भी खूब सारी लगेंगी। तो इसका आप फोलियर स्प्रे कर सकते हैं, दो ग्राम पर लीटर पानी में घोलकर पत्तों पर स्प्रे कर सकते हैं, या फिर आप पाँच ग्राम एक लीटर पानी में घोलकर आप उसे मिट्टी में दे सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों एनपीके। और अगर आप ऑर्गेनिक यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं, वुड ऐश जो लकड़ी की राख होती है वो आप अपने पौधे में लगभग आधा चम्मच के आसपास डाल सकते हैं, जब इसमें आप गोबर की खाद डालें उसके साथ ही। प्लस आप बनाना पील fertilizer आता है, जो केले के छिलके होते हैं, उन्हें आप पानी में भिगो दीजिए, चार से पाँच दिन तक भीगे रहने दीजिए। और जब पानी का कलर चेंज हो जाए, ब्लैक कलर का पानी हो जाए, तो उस टाइम आप उसको दूसरे पानी के साथ डिज़ोल्व करके उसे अपने पौधों में डालिए, उससे भी फास्फोरस की और पोटास की पूर्ति हो जाती है। तो अभी हम एक हफ्ते का और वेट कर लेते हैं, जो हमने fertilizer अपने पौधे को दिए हैं उसका रिजल्ट हमें देखना है। दोस्तों, हमने लगभग आठ नौ दिन के बाद दोबारा फिर से इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये हमने जो प्लांट है वो थोड़ा सा भारी हो गया था, इस वजह से हमने इसमें डंडी डंडी की जो है वो सपोर्ट दी है। यहाँ पर देखिए, सपोर्ट से पौधा गिरेगा नहीं। और मिर्चें आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छी और हेल्दी मिर्चें हमारे पौधे पर लग गई हैं। और दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस पर काफ़ी सारी मिर्चें जो हैं वो लगी हुई हैं। और ये हमने क्या-क्या fertilizer इसके अंदर यूज़ किया था, आप इसे जो मैंने fertilizer बताए वो आप पंद्रह दिन में एक बार दोबारा फिर से रिपीट करें, दोबारा यूज़ करें, उससे आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी और आपको जो फस पैदावार है, मिर्चें हैं, वो भी ज़्यादा मिलेंगी। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि प्लांट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।
Yeah.